एक सुंदर सा jungle में tuni chidiya अपनी बेटी मुनमुन के साथ में रहती थी। tuni chidiya बहुत गरीब थी। tuni chidiya की पड़ोसन बुलबुल कबूतर बहुत अमीर थी। एक दिन की बात है, tuni chidiya मन ही मन सोचती है।
आज मेरी बेटी का जन्मदिन है। हम गरीबों का जन्मदिन मनाने का नसीब में कहाँ है? शादी की सालगिरह, जन्मदिन, ऐसी खुशियाँ सिर्फ अमीर लोग ही मनाते हैं। हम सब गरीबों के नसीब में कहाँ लिखा है? सिर्फ गरीबों को दुख ही दुख लिखा है। आज मेरी बेटी का जन्मदिन है, आज वो बहुत खुश होगी। उसे किसी बात में उलझा के रखना होगा मुझे। हम उसकी जन्मदिन नहीं मना सकते हैं।
tuni chidiya अपने आप से बात करके वो बहुत उदास हो रही थी। इतने में tuni chidiya की बेटी मुनमुन आ जाती है। फिर कहती है मुनमुन अपनी माँ से,
माँ, आज हमारा जन्मदिन है, क्या हम लोग एक छोटा सा पार्टी घर में रख सकते हैं? बहुत अच्छा लगेगा माँ। और तो और माँ, आपने देखा था ना जब बुलबुल आंटी की बेटी का जन्मदिन था तो वो अपनी बेटी का जन्मदिन कितनी धूमधाम से मनाया था। कितने लोग आए थे बुलबुल आंटी घर, बहुत अच्छे से मनाया था माँ। बुलबुल आंटी अपनी बेटी का जन्मदिन। बेटा, ये सब खुशियाँ हमारे गरीबों के घर में कहाँ होती है? ये सब तो सिर्फ अमीर लोग ही शादी की सालगिरह, जन्मदिन मनाते हैं। और तो और बेटा, हम लोग इतने अमीर कहाँ हैं कि तुम्हारा जन्मदिन मना सकते हैं। मैं नहीं मना सकती बेटा तुम्हारा जन्मदिन, मुझे माफ़ कर दो बेटा, मैं बहुत लाचार हूँ, अपनी लाचार माँ को माफ़ कर दो बेटा, मैं तुम्हारा जन्मदिन नहीं मना सकती, मुझे माफ़ कर दो बेटा।
ये बात सुनकर मुनमुन बहुत उदास हो गई। अपनी बेटी को उदास देखकर टूनी ने कहा,
बेटा, तुम्हें उदास होने की जरूरत नहीं है बेटा, आज हम लोग नई जगह जाएंगे सैर करने, तुम मेरे साथ चलो बेटा।
अपनी माँ की बात मानकर फिर दोनों पक्षी सैर करने निकल जाते हैं। दोनों उड़ते उड़ते दूसरे jungle में निकल जाते हैं। तभी tuni chidiya को नजर तोते पे पड़ती है, जो तोता पेड़ में फंसकर लटका हुआ था। ये देखकर tuni chidiya तोते के पास तुरंत आती है।
अरे ये क्या, आप उल्टा क्यों लटके हैं?
मैं उल्टा नहीं लटकी हूँ, मैं तो इस jungle में सैर करने आई थी। मैंने नहीं देखा था यहाँ पे रस्सी है, बस मैं इसी रस्सी पर बैठ गई। जब मैं रस्सी को सुलझाने लगी तब तेज हवा आया, फिर मैं रस्सी में फंसकर लटक गई नीचे।
कोई बात नहीं आंटी, मैं बचा लूंगी, आप चिंता मत कीजिए।
फिर मुनमुन चिड़िया टहनी पर उड़कर गई और अपने चोंच से उस रस्सी को काटने लगी। बहुत प्रयास करने के बाद फिर वो रस्सी कट गई। ये देखकर तोता बहुत खुश हुआ। फिर कहता है तोता,
टूनी, तुम्हारी बेटी बहुत कोमल दिल की है। मैं तकलीफ में थी तो बिना अपनी जान की परवाह किए बिना मेरी जान बचाई। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और वैसे भी आज तो मेरे पास बहुत ज़्यादा धन है। ऐसे धन का कोई काम नहीं जो मेरे जान न बचाए। तुम्हारी बेटी बहुत अच्छी है, सच में तुम बहुत खुशकिस्मत वाली हो, तुम्हें ऐसी बेटी मिली। सच में तुम्हारी बेटी बहुत समझदार है टूनी। और तो और जिसके मन में प्रेम प्रतीत होता है वही असली धन है। तुम्हारी बेटी बहुत अच्छी है टूनी। आपने सही कहा मिठू तोता, आज मैं अपनी बेटी पर बहुत गर्व कर रही हूँ। दूसरों के मुँह से मैं अपनी बेटी का तारीफ सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा। आज मेरी बेटी का जन्मदिन है, आज मुझे इसे तोहफा देना चाहिए था, लेकिन ये मुझे दे दी अपने जन्मदिन पर तोहफा। आपको बचाकर इससे बड़ा और क्या तोहफा होगा मिठू तोता। क्या कहा, आज तुम्हारी बेटी का जन्मदिन है? चलो चलो जल्दी, आज हम लोग इसका अच्छे से धूमधाम से जन्मदिन मनाएंगे।
फिर तीनों पक्षी उड़ते उड़ते अपने घर आ जाते हैं। तोते ने पूरे jungle को अच्छे से सजा दिया था और तो और मुनमुन के लिए बड़ा सा केक भी लाई थी और jungle के सब पक्षी भी आए थे। फिर सबने मुनमुन का धूमधाम से अच्छे से जन्मदिन मनाया। फिर जन्मदिन खत्म होने के बाद टूनी ने तोते से कहा,
मीठू तोता, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने सपने में भी नहीं सोचा था मैं अपनी बेटी का जन्मदिन भी मना पाऊंगी कि नहीं। आज मैं बहुत खुश हूँ अपनी बेटी का जन्मदिन मनाकर। ये एहसान कभी भी नहीं मैं चुका पाऊंगी मीठू तोता।